रुद्रप्याग जिले में फाटा के पास लगातार हो रही भारी बारिश के चलते रात में बने कैंप में रह रहे चार नेपाली मजदूरों की मलबे में दबने से मौत हो गई जिला अपदा प्रबंदन अधिकावी नंदन सिंग रजवार और पुलिस मीडिया सेल से मिली जानकावी के अनुसार घटना की सूचना मिलते ही रहत और बचाफ कारे के लिए बचाफ टी में मौके पर पहुच गई और सभी टीमों ने आपसी समन्वय से मलबे में दबे लोगों को निकालने का काम किया काफी मशक्कत के बाद मलबे में दबे लोगों को निकाल लिया गया है और सभी अचेत अवस्था में मिले हैं जानकारी के अनुसार सभी लोग नेपाल राश्टू के निवासी हैं इनकी पहचान तुल बहादोर, पोबड़ा, किष्णा परिहार और दीपक के भूप में हुई है इनके शवों को जिला अस्पतार भेजा जा रहा है वेस्क्यू में SDRF, DDRF और जिला पुलिस के संयूग तचावाल शामिल थे रुदप्याग से सते पाल नेगी की विपोर्ट